नमस्कार मैं डॉक्टर पीम तृपाथी डारेक्टर वैड आईसीएस लखनव। आज आपके साथ जिन तीन इंपोर्टेंट करेंट अफेर्स के इशूस पर डिसकस करने आया हूँ। वो न्यूज हैं जो के मेरे लिहाज से सिब्ल सर्विसेज यूपी एससी के एक्जाम के लिए इंपोर्टेंट हैं। प्रिलिम्स और में एक्जाम दोनों के लिहाज से मुझे लगता है कि इस पर सवाल शायद उचा जाए। जिसमें की पहला है फ्रेंकोफोनी समिट, फ्रेंकोफोनी शिखरवारता जिसका आयोजन फ्रांस के द्वारा किया जा रहा है। दूसरा है नीती आयोग की रिपोर्ट जो उन्होंने आगामी महामारी की तैयारी को लेकर के प्रस्तुत की है। देट हाओ वी शुद प्रिपेर फ़र अपकमिंग पैंडेमिक इफ देर इनी सच पैंडेमिक अगें विटनेस्ट दन हाओ वी शुद टैकल दिस और तीसरा है टेन येर्स सवच भारत मिशन सवच भारत मिशन के दस वर श्पून हो गए हैं जैसा कि आप जानते हैं कि दो 2014 को हमारे प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी जी ने इस योजना की शुरुवात की थी और इस 2014 में 2 अक्टूबर को इसके दसान पूरे हुए तो एक एक करके इस ख़बर को देखते हैं पहला है फ्रेंको फॉनी समेट तो इन फ्रांस असमेट पर डिप्लोमेसी टेक और डाइवरसियल्स यहने के कूटनीती तक्नीक और विवेदता पर फ्रांस के दोरा यह शिखरवारता हो रही है फ्रांस विल होस्ट ओवर हंडेड हेड्स अप स्टेट्स और गवर्मेंट और हाई रैंकिंग ओपिशियल्स पर नाइंटीन फ्रेंको फॉनी समेट तो फ्रांस वारा जो है उन निसमें फ्रेंको फॉनी शिखरवारता के इस अवसर पर सौ देशों के राष्टा ध्यक्ष और अन्य उच्च धिकारी इसमें भाग लेंगे इट विल भी हेल फ्रम अक्टूबर 4-5-2024 और यह आने वाले आज की तारिफ अक्टूबर 24 में 4 और 5 अक्टूबर को होगा देशों के साथ भी जो की फ्रांसी सी भाषा नहीं बोलते हैं कि यह बहुत सारे अंतरराष्ट्रिय महतुकून विश्यों पर इसमें चर्चा की जाएगी और उन देशों के साथ भी जो की फ्रांसी सी भाषा नहीं बोलते हैं विशेशकर भारत के संदर्व में यह बहुत मातुपून है इस इंक्लूड दी रिनुवल अप मल्टिलेटरिलिजम और इसमें जो है बहुत स्तरिय संबंधों पर बात चीत होगी इस संब्सथान के द्वारा जो लोग फ्रांसी सी भाषा का प्रियूग करते हैं उन देशों को जोडने का कान किया जाता है लेकिन सिर्फ इतना ही नहीं है बलकि इसके ज़्यादा और भी कुछ है क्योंकि टुडे ला फ्रांकोफोनी आलसो प्रॉइडस अ कोपरेशन फ्रेमवर्क फर की ग्लोबल इशू सच आज डिजिटल टेक्नोलेजी जेंडर इक्वालिटी और इकोनॉमिक मैटर्स अंडर दे लीडर्शिप अफ सेक्रेटरी जनरल लुई मुशिकावावे तो अब जो फ्रेंकोफोनी है सिर्फ फ्रांसीसी भाषा के ही प्रचार प्रसार और उसके उत्थान और विकास के कारियों तक सीमित नहीं है बलकि इसमें बहुत सारे अंतरराष्ट्रिये और वैश्विक मुद्दे भी जोड लिए गए हैं जैसे के डिजिटल प्रद्योगिती जैसे के लैंगिक समानता और अन्य आर्थिक मुद्दे और जो हमारे र्वांडा के विदेश मंत्री हैं वो इसके समय अध्यक्ष है जनरल लुई मुशी की वाभू उनका नाम है सेक्रेटरी जमिल लिए महासचिव हैं और वो इस कारेकरम का आयूजन करना है और इस तरह से आप देख सकते हैं कि इस फ्रेंकोफोनी समिट का जो थीम है अफ़ोल्डिंग, create, innovate, and do business in French. The theme a new method of discussion will be followed during the summit. तो इसमें जो है इसकी थीम है Create, Innovate and Do Business in French यहने के स्रुजन करें, नवाचार करें और प्रांसीसी भाषा में व्यापार करें, प्रांस के साथ व्यापार करें, प्रांस के तरिकों के साथ जुनें इसलिए यह बहुत महत्पूर हैं और जैसा कि मैंने आप से कहा कि यह डिजिक मुद्धे भी इसमें देखे जा रहे हैं, डिजिटल टेक्नालोजी में जैसे कि आजकल AI, Artificial Intelligence बहुत महत्पूर है, तो इसलिए यह खबर हमारे और आपके Civil Services के एक्जाम के लिए एक महत्पूर खबर बन सकती है, जिसमें प्रिलिम्स में भी सवाल पूचा जा सकता है, और में एक्जाम के पेपर 3 में भी सवाल आ सकता है, दूसरी बात आप देख सकते हैं कि जो COVID-19 की महामारी हमारे देश और दुनिया में आई, उस समय खासतोर से भारत इसके लिए पहले से तयाब नहीं था, और हमें कोई फायरफाइटिंग मेकेनिजम हमारे पास नहीं था, हम सब की तयारी के लिए जूजना पड़ा और इसका नुकसान भी हमको उठाना पड़ा, तो फिर अगर कभी इस तरीपे की कोई महामारी आती है, तो उस पर हम कितना तयाब हैं और हमें क्या-क्या तयारी पहले से रखनी चाहिए, इसको लेकर के हमारे नीतियायोग ने एक र नीतियायोग के द्वारा एक विशेशग्य समू, उच्चाधिकार प्राप्त विशेशग्य समू का गठन किया गया, जो की भाविश्य में होने वाली किसी भी तरह की महामारी के संदर्व में एक विश्तृत अनुशन सा रिपोर्ट तयार करेगी, इसको ध्यान रखिये, एक नया कानून बनाने की सिफारिश, नीतियायोग के इस विशेशग्य समू के द्वारा की गई है, जिसको की PPER, Pandemic Preparedness and Emergency Response Framework का नाम दिया गया है, और ये कह रहा है कि हमें एक नया कानून बनाना पड़ेगा, और वो कानून है, Public Health Emergency Management Act, याने लोक स्वास्थ आपात प्रबंधा नधिनियम, लोक स्वास्थ आपात प्रबंधा नधिनियम, Public Health Emergency Management Act, क्योंकि आपको पता है कि इसके पहले हमारे हाँ आज तक ऐसा कोई कानून नहीं है, जिसके आधार पर शासन, प्रशासन और हमारे कारेपालिका के, हमारे डॉक्टर्स, हमारे मेडिकल टीम, हमारे एमर्जेंसी स्टाफ, हमारे हेल्थ वर्कर्स, पैरा मेडिकल स्टाफ, जिनकों की कुछ अधिकार और शक्तियां या क्या काम करना चाहिए जब इस तरीके की कोई महामारी आ जाए तो हमने अभी तक Epidemic Act और NDMA से काम चलाया था लेकिन वो परयाप्त नहीं है और इसलिए इसने कहा है कि एक नया कानून फेवा बनाना चाहिए यह बहुत इंपॉर्टन रेकिमेंडेशन है दे एक्सपर्ट ग्रूप विच वस फॉर्म्ट इन जून 2023 इस विश्यरक विस समूह का गठन जून 2023 में किया गया था बेस्ट इस रेकिमेंडेशन्स ओन दी लर्निंग्स और चैलेंज़स अब दी कोविड-19 पैंडेमिक और पब्लिक हेल्प क्राइस और इसने कोविड-19 की महामारी और इस तरीके के अन्य स्वास्थ संकटों को ध्यान दे रख करके क्या करना चाहिए उस पर अपनी रिपोर तयार की है और इस तरह से कुछ महत्वपूर्ण जो सिफारिशें इसमें की गई है पहला तो यही है एनेक्टमेंट अफ फेमा की फेमा नाम का एक कानून बनाया जाए क्योंकि आप जानते हैं कि अभी तक हमने अपने देश में को इस तरीके का कानून हमारे हां नहीं है औ जो कोविड महामारी ही उसमें एपिडेमिक डिजीजेज एक एडिए 1897 कितना पुराना कानून है यहने की महामारी अधिनियम 1897 का कानून और नेशनल डिजास्टर मेनेजमेंट एक एडियमे 2005 के प्राधानों के तहत हमारे प्रशासन ने इस पर काम किया था इस बार बट तो जैसा कि आप जानते हैं कि जो एडिये है एडियमिक डिजीज एक्ट महामारी अधिनियम 1897 का एक बहुत पुराना कानून है और इसमें इस तरीके की के संक्रामत रोख फैलने पर या इस तरीके का स्वास्त संक्टाने पर या इस तरीके की कोई महामारी फैलने पर क्या करना चाहिए किस तरह से कंटेन्मेंट जोन बनाने चाहिए या क्या कारवाई करनी चाहिए इस विशे में ये कुछ नहीं कहता अपर्याप्त है और इसलिए इसको बदलने की नए सिरे से ज़रूरत है देन्डी में वस लाइकवाई नॉट डिजाइंड टो एल्थ एमर्जेंसी इप दस नॉट स्पेसिपिकली डिफाइन पब्लिक हेल्थ एमर्जेंसी और एपिडेमिक्स और इसी तरीके से जो हमारा एंडी में है नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट एक यहने के राष्ट्री आपदा प्रवंदन अधियम यह भी महामारी से जूजने के लिए नहीं है यह स्वास्थ संकत या स्वास्थ आपात परस्थितियों से निपटने के लिए नहीं है बलकि यह बनाया गया था आपदाओं से निपटने के लिए वो आपदाओं जो मानव जनित हो सकती है या प्राक्रिटिक हो सकती है जैसे के बार है सूखा है भूकम्थ है सूनामी है लैंड स्लाइड है इसमें एपिडेमिक जैसी कोई चीज या महामारी जैसी कोई चीज या बीमारी जैसी कोई चीज शामिल नहीं थी तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि इस जो एक्सपर्ट कमिटी थी रेनु स्वरूप तो इस विशशक के समूख की जो अध्यक्ष थी उनका नाम रेनु स्वरूप है जो की सचिव रही है बायो प्रद्योगी की जैप्रद्योगी की विभाग में बायो टेक्नोलोजी विभाग में उन्होंने इस पर काम किया और इन एक्सप्रेस को बताया इसमें एक और से फारिशकी की गई है इसमें कहा गया कि हमें एक नया अधिकार प्राप सचिवों का समूख बनाना चाहिए और यह जो अधिकार प्राप सचिवों का समूख होगा इसकी अध्रिक्ष्टा कैबिनेट सचिव, मंत्रि मंडल सचिव को करनी चाहिए ताकि यह तैयारी किस तरीके से की जाए पहले से क्या-क्या हमको तैयारी रखनी चाहिए और ऐसे संकट महामारी और स्वास्थ आपात परिस्थिती में क्या-क्या हमें कदम उठाने चाहिए इसके बारे में विचारवे मर्शो उस पर कारवाई हो उस पर पैसले लिये जाए निरने किया जाए इसके लिए सीधे भारत सरकार के कैबिनेट सचिब की अधिश्टा में एक उच्चा दिकार प्राप्त सचिवों की समेटी EGOS इस तरीके से हम देख सकते हैं कि इसका काम होगा कि अगर इस तरीके की कोई परस्तिती आती है तो उस परस्तिती से में पटने के लिए हमारे पास वित्तियन आर्टिक प्रबंधन शुरोत कहां से आएंगे और एंडी यहने के रिसर्च और डिवलप्मेंट शोधर अनुसंधान के काम कैसे निरंतर चलते रहें और साथी साथ कैसे उस पर निगरानी तंतर बनाया जाए कि बीमारी को फैलने से रोका जा सके और कैसे हम स्वास्त सेवाओं, स्वास्त तकनीक, स्वास्त क्षेट्र से जुड़एवे विशशग्यों, संस्थानों और संगठनों के साथ मिल करके काम करें यह सारे सुझाओ इस समिति के द्वारा दिया जाएगा, इस तरह से एक और बात कही गई है, तो स्ट्रेंथन सर्विलांस, दर रिपोर्ट मेट सेवरल रेकिमेंडेशन्स पर स्ट्रेंथनिंग दिजीज सर्विलांस नेटवर्क, और इसमें यह कहा गया कि महामारी के समय में उसका निगरान करने के लिए एक मजबूत तंत्र हमारे पास होना चाहिए, और वो मजबूत तंत्र कैसे बनाए जाए, यह भी इस समिति की सिपारिशों का एक हिस्सा है, नेटवर्क पर अरली वार्निंग्स, और पूर्व चेतावनी दी जा सके ऐसे महामारी के आने पर कि कहां कहां यह फ इसके बारे में आपको अगर और डीटेल से जानना है तो समझना पड़ेगा कि इसमें इंडिपेंडेंडेंट ड्रग रेगुलेटर की भी बात कही गई है, याने कि स्वतंत्र जो आउशधी विनियमन का काम करने वाले लोग हैं, ऐसे लोगों जो कि वैक्सिन्स, ड्रग् रखें कि किस तरीके से ये काम किया जा सकता है, और इस तरह से ये रिपोर्ट बहुत महत्तुपूर्ण है, तो दोनों ही खबरों पर अगर आपको डीटेल में और जानकारी चाहिए, तो आप हमारे इस विडियो के साथ दिये गए लिंक पर क्लिक करें, तो आपको जादा इनलिसिस के साथ सारा मैटर और कंटेंट भी मिल जाएगा, जिसको आप डाउनलोड भी कर सकते हैं, और अपने नोट्स बना सकते हैं, अपने एक्जाम में उसको यूज कर सकते हैं, अब तीसरी जो बड़ी महतुकून खबर है, टैनियर सा स्वच भारत मिशन, स्वच भार मिशन को इस सिर्फ देश में साफ सफाई या शोचाले बनाने का ही कारेकरण नहीं था, ये लोगों के मनोवज्ञानिक सोच और व्रिवहार को बदलने का भी एक प्रयास था, तो ये बहुत महतुकून है, जैसा के आप जानते हैं, स्वच भारत मिशन, बनाफ फर्स प्रोग्राम्स अनूंस राइंटर मोदी, आपर हे तुक आपस इन 2014, मोदी के द्वारा जब अपने प्रथम कारेकाल 2014 में उनने शुरुवात की थी, तो जो कुछ पहले बड़े महत्वकांग्शी कारेकरण उनके द्वारा घुशित किये गए, उसमें स्वच भारत मिशन एक था, जो की 2 अक्टूबर 2014 से शुरू हुआ, और 2 अक्टूबर 2014 को इसमें अपने 10 साल पूरे करें, दा मिशन वस डिवाइड़े इन्टू स्वच भारत मिशन ग्रामीन फर विलेजेज और स्वच भारत मिशन अर्बन फर सिटीज, एक्जेकूटेट बाई दे मिनिस्ट्री ऑफ ड्रिंकिंग वाटर और सैनिटेशन और मिनिस्ट्री अफ हा को लागू करने के जिम्मेदारी थी पेजल और स्वच्छता मंत्राले की जो की ग्रामीलक्षेत्रों में ये काम कर रहा था और मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग एंड अर्बन अफेर्स आवास तथा शहरी मामलों का मंत्राले जो की शहरों में इस काम के लिए उत्तरदाई था जिम्मेदार था दिए स्वेम्स फोकस एरियाज वर बिल्डिंग इंडिविजूल टॉयलेट्स कम्यूनिटी टॉयलेट्स स्वालेट्स बेस्ट मैंजमेंट एंड लीडिंग अवेर्नेस कैंपेंज एम्डेड बेहिवरल चेंजेज जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया क दान सब्सक्राइब अच्छ भारत मिश्ञ में सौचाल एक निरमान के साथ साथ भ्याथिकतफ सौचाले उपयोग के लिए सामुदाइब शचाले उपयोग के लिए और ठोस अप्शिष्ट प्रवंधन को ये साथी साथ लोगों में जन जागरूपता है लाने और उनके व्यवहार और मनोविज्ञान में बदलाओ लाने के लिए कारेकरम किया गया था The PM announced that the SBM's main goal was to make India open defecation free by October 2, 2019 for which crores of household and community toilets had to be constructed प्रधानमंत्री मोदी ने जब इसकी घोशना की थी तो उन्होंने कहा कि दो अक्टूबर 2019 को जब इस कारेकरम के पांच साल पूरे होंगे तो हम देश को खुले में शौच से मुक्त करने का जो लक्ष है उसको प्राप्त करने का प्रयास करेंगे और इसके लिए हमें देश में करोनों शौचाले बनाने की आवशक्ता होगी और वो शौचाले व्यक्तिगत प्रयोग के लिए हों और सामदाइक प्रयोग के लिए भी और इस तरह से ओपन देश की परिभाशा क्या होगी यह ने का इसका जो मानक ते किया गया है वो यह ते किया गया कि अगर किसी भी शहर में या किसी भी शेत्र में वार्ड में पारशद शेत्र में एक भी व्यक्ति पूरे दिन में कहीं पर भी खुले में शौच करते हुए नहीं पाया जाता है नहीं देखा जाता है तो उस शेत्र को हम खुले में शौच से मुक्त घोशित कर सकते हैं open defecation free declare कर सकते हैं, notify किया जा सकता है, आप जामते हैं, to achieve the aim, the government's assistance was increased from Rs. 10,000 per toilet on the nirmal भारत अभियान of the previous UPA government to Rs. 12,000 under the SPF, तो ये कारिक्रन स्वच भारत मिशन, UPA की सरकार में, 2014 के पहले भी चल रहा था, जहां उसको निर्मल भारत अभियान, NBA कहा जाता था, और निर्मल भारत अभियान में, प्रतेक शौचाले के निर्मान के लिए, जो रूपए 10,000 दिये जाते थे, उसको स्वच भारत मिशन में शौचाले निर्मान के लिए बढ़ा करके, 12,000 रूपए याने 2,000 रूपए अतिरिक धंड़ाशी दे दे देगे, जब इस मिशन के द्वारत मिशन भाग दो की शुरुवात कर दी, और इस पर इसका ध्यान के लिए, जहान जो है, वो शहरों को कच्रे और कूड़े से मुक्त करना, जो अप्षिष्ट मल है, मानव मल जो इधर उधर पड़ा रहता है, नालियों में, रिल्वे ट्रेक के आसपास या इसी जगहों पर जहान लोग मलमूत्र का त्याग करते हैं, उस गंड़गी से पूरे शहर को मुक्त करना, साफसफाई फैलाना, साफसफाई के बारे में जाग रुपता, और साथी प्लास्टिक वेस्ट, जो हम लोग प्लास्टिक इस्तेमाल करते हैं, और उसका इस्तेमाल करने के बाद हम उसे ठेक देते हैं, और इस तरीके से हम वाता वरण में प्रदूशन फैलाते हैं, उससे बहुत नुकसान होता है उसको भी कैसे नियंत्रित किया जाए और कैसे प्रदूशिक जल को ठीक किया जाए इसके बारे में ये करवाई स्वच भारत मिशन भागदो में की इसके सबसे बड़ी उपलब दिये रही कि 10 करोड से भी अधिक जादा शौचाले पूरे देश में बनाए गए और कुधान मंत्री मोदी ने 6 लाख गाओं को भारत के 6 लाख गाओं को दो अक्टूबर 2019 को खुले में शौच से मुक्त भोशत कर दिया और इस तरीके से अर्बन इंडिया एक्सेप्ट फर सिटीज इन वेस्ट बेंगॉल अर्बन याने नगरी क्षेत्रों में केवल कुछ शहर पश्चिम बंगाल के छोड़ दे तो बाकी में भी इसमें उलेख अपनीय प्रगति हुई है और इस तरह से हम देख सकते हैं कि इसका बहुत सारा असर हमारे दैनिक जीवन पर स्वास सफाई पर पड़ा है तो आप इन खबरों को अच्छे से तयार करें अपने नोट्स मनाएं और कोशिश करें कि इन पर शौट नोट्स मना करके रखें ता इस विडियो में दिये गए लिंक को क्लिक करेंगे तो आपको वो सारा मैटर मिल जाएगा जिसे आप डाउनलोट कर सकते हैं और अपने लिए प्रिंटाउट निकाल कर सकते हैं नोट्स मना सकते हैं इसी तरीखे की और खबरों के साथ हम लोग फिर मिलेंगे हमारे साथ उपयोगी लगता है यूसफुल लगता है तो आप इस हमारे प्रोग्राइम के इस हमारे चैनल को इस हमारे करेक्रम को शेयर करें सब्सक्राइब करें और एक दूसरे दोस्त और साथियों को रेक्रमेंड करें और देश में अपनी सिलुल से वाकी तयारी के साथ साथ ज्या झाल झाल